हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज की मेरी डिश है किड्स स्पेशल लंच बॉक्स। तो बच्चों के लिए क्या बनाएँ, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक दो रेसिपी शेयर की है, आइए देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक pressure cooker में चार से पाँच आलू ले लिए हैं, एक भुट्टा ले लिया है और चार से पाँच हम यहाँ पर छोटे छोटे साइज़ के beetroot ले लिया है मैंने। उसके बाद कुकर में हम एक गिलास पानी डालेंगे, उसमें टिफ़िन भी रख देंगे। टिफ़िन में भी पानी होना चाहिए, उसका ढक्कन बंद होना चाहिए। और इस तरीके से तीनों चीज़ों को हम रख देंगे और एकदम medium आंच पर इसे हम पका लेंगे। चार से पाँच विसल आने तक के लिए आप छोड़ दीजिए, अच्छे से सारी चीज़ें पक जानी चाहिए। उसके बाद beetroot पकने के बाद इस तरीके से छिल जाता है। आप उसे एक बर्तन में रख दीजिए और ग्रेटर की मदद से ठंडा होने के बाद इसे आप ग्रेट कर लीजिए। उसके बाद इसमें हम एक कप आटा डाल देंगे। आटा और beetroot को अच्छे से मसलते हुए पानी की हेल्प से आप इसका डो बना लीजिए। पानी थोड़ा थोड़ा डालिए और एक मुलायम डो बनाकर तैयार कर लीजिए। इसका डो टाइट नहीं होना चाहिए, मुलायम ही होना चाहिए। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें कॉर्न्स के दाने डाल देंगे जो पके हुए थे। उसके बाद उसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। फिर हम यहाँ पर आलू को potato मैशर की मदद से मैश कर लेंगे, आप हाथ से भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें corn डाल देंगे, आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा chilli flakes, थोड़ा सा oregano और थोड़ा सा mix herbs डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़े से हम धनिया के पत्ते भी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे। फिर हम तैयार आटे का एक छोटा सा पेड़ा लेंगे और उसमें हम आलू की फिलिंग डालेंगे और एक चीज़ का स्लाइस हम डालेंगे। बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होती है, इसलिए हम चीज़ की स्लाइस भी इसमें फिल कर देंगे। इस तरीके से आप रोल करते हुए थोड़ा सा इसमें ऊपर से हमने धनिया का पत्ता, oregano, chilli flakes और mix herbs डाल दिया है। तो इसमें हम सारी चीज़ें डालने के बाद उठाते हुए ऊपर को डो को इसे गोल गोल बनाते हुए इसे हम इसका मुंह बंद कर देंगे अच्छे से। इसको बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है और अगर आपका आटा सॉफ्ट है तो ये बहुत अच्छा लेयरिंग हो जाएगा इसका। फिर थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए हम अच्छा सा इसका रोटी जैसा एक गोल शेप बना लेंगे। बनाने के बाद इसे हम तवे पे सेकेंगे medium आंच पर। दोनों तरफ से अच्छे से सेकने के बाद इसमें हम देसी घी का इस्तेमाल करेंगे। देसी घी लगा दीजिए आप, बटर लगा दीजिए और ये बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली Paratha आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा बच्चों को। इस तरीके से आप सेक के तैयार कर लीजिए। दोनों तरफ से अच्छे से सिकने के बाद ही इसे हम दबाते हुए सेकेंगे, जिससे कि ये अच्छे से सिक जाएं और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
फिर इसकी हम कटिंग करेंगे ठंडा होने के बाद। इस तरीके से साइड में रख दीजिए। ठंडा होने के बाद इसे आप पिज़्ज़ा कटर या चाकू की मदद से काट लीजिए। इस तरीके से शेप दे दीजिए। बच्चों को क्रिएटिविटी ही तो पसंद आती है, इसलिए ऐसे खोलते हुए आप बच्चों को पिज़्ज़ा का शेप दे सकते हैं पराठे को। बहुत ही टेस्टी, beetroot भी चला जाएगा बच्चों के अंदर और corn भी। तो ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ही हेल्दी होती हैं। अब हम दूसरी डिश तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने जो आलू की फिलिंग पहले रेडी की थी, बस उसी का हमें, उसी का यूज़ करना है। और एक cheese slice और ले लीजिए और उसको ऐसे पी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए चाकू की हेल्प से। फिर हम इसमें थोड़ा सा आलू की आ, आलू ले लेंगे और इसका छोटा छोटा सा पेड़ा बनाएँगे और उसमें छोटा सा बीच में फिंगर की मदद से दबाते हुए होल कर देंगे और इस तरीके से उसमें चीज़ का छोटा सा स्लाइस भर देंगे और गोल कर देंगे। इस तरीके से गोल करते हुए छोटे छोटे आप बॉल बनाकर तैयार कर लीजिए। इसी तरीके से हमें सारे ही बॉल बनाकर तैयार कर लेना है। थोड़ा सा सावधानी से करिएगा, बहुत अच्छा ये बनकर तैयार होगा, कुरकुरा और टेस्टी। उसके बाद हम आपे पैन गरम कर लेंगे। उसमें हम थोड़ा सा बटर या घी डाल देंगे। सारे ही सेक्शंस को हमें घी घी से ग्रीस कर लेना है। घी लगा दीजिए सारे सेक्शंस में। उसके बाद ये सारे ही बॉल्स एक एक करके सारे सेक्शन में डाल दीजिए। धीरे धीरे इसे पकने देना है। पाँच से दस मिनट में ये करारे हो जाते हैं। दोनों तरफ से इसे पलट के करारा कर दीजिए। और बच्चों को थोड़ा सा और क्रिएटिविटी करना है तो आप ऐसे बॉल भी दे सकते हैं और स्टिक्स लगा दीजिए। ये बहुत ही अच्छा उनके लिए लॉलीपॉप बनकर तैयार हो जाएगा, cheese lollipop. इस तरीके से सॉस की साथ आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा खाने में लगता है, बहुत टेस्टी बनता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।